नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और म्यूचुअल फंड रिव्यू की वीडियो में। देखिए, आज का जो रिव्यू होने वाला है ना, वो थोड़ा सा हटकर है, थोड़ा सा जरूरी है, क्योंकि जिन्होंने भी सरकारी कंपनीज के अंदर पैसा लगाया हुआ है या पीएसयू सेक्टर्स के अंदर पैसा लगाया हुआ है, तो उनको ये पता चलेगा कि भैया पीएसयू सेक्टर गिर क्यों रहे हैं, अभी उनको क्या करना चाहिए। और साथ में मैं जो रिव्यू करने वाला हूं, मैं करने वाला हूं Aditya Birla Sun Life PSU equity fund की, जो कि होने वाला है डायरेक्ट प्लान। ठीक है, इसकी मेरे पास काफी रिक्वेस्ट थी। वैसे मैंने इसकी तीन चार हफ्ते पहले वीडियो बनाई थी, लेकिन अब उसके अंदर काफी ज्यादा चेंजेस आए हैं। लोग लगातार कह रहे हैं कि सर क्या करें, इसमें स्टे करें या निकल जाएं, sbi psu fund के अंदर रहें या निकल जाएं, एक इन्वेस्को इंडिया psu fund है उसमें रहें या निकल जाएं। ये तीन चार फंड है जो पीएसयू सेक्टर के आते हैं, उसके अंदर वो बात कर रहे हैं कि रहें या निकल जाए, सिंपल सा है। तो इस एक वीडियो में मैं आपको इन्वेस्को इंडिया psu fund, आपका sbi psu fund और इसका तो रिव्यू कर रहा हूं, तीनों को आपको समाधान दे दूंगा कि आपको क्या करना है, क्यों गिर रहा है, कब उठेगा, आपको रहना है नहीं रहना है, इन्वेस्ट करना है नहीं करना है, सारी चीजों का बात करूंगा इसी एक वीडियो में। ठीक है, तो दोस्तों रिव्यू थोड़ा सा डीप में जाके बोलूंगा, तो थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। थोड़ा सा हो सकता है कि दो मिनट वीडियो फालतू बन जाए, लेकिन आपका एक एक कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर दूंगा इसके अंदर। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। मेरा नाम है तरुण और स्वागत करता हूं मेरे चैनल the active Tarun में। पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फंड का नाम होने वाला है Aditya Birla Sun Life PSU equity fund. सबसे पहले ये समझ लीजिए ये psu fund होते क्या है। पीएसयू का मतलब होता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, अंडरटेकिंग या यूनिट्स कह लीजिए। यूनिट्स का मतलब ऐसे संस्थान, ऐसी कंपनियां जो कि पब्लिक सेक्टर को बिलोंग करती हैं, मतलब जिनके अंदर जो हमारी भारतीय सरकार है, मोदी गवर्नमेंट है, उनकी हिस्सेदारी है, मतलब जनता की हिस्सेदारी है, उसे हम पीएसयू सेक्टर कंपनीज कहते हैं। अब आपको एग्जांपल के लिए समझाने के लिए कह देता हूं भैया कि कौन से, अगर मैं आपको कंपनीज के नाम बताऊंगा तो आप समझ जाएंगे कि पीएसयू सेक्टर होता क्या है। जैसे एसबीआई बैंक, एसबीआई बैंक हमारा पीएसयू सेक्टर की कंपनी है। देखो बैंक के तो क्या हो गया, वो भी तो कंपनी ही है ना। आपका पीएनबी बैंक, एचएएल, एचएएल तो डिफेंस सेक्टर की कंपनी है, सबको पता है। कोचिन शिपयार्ड क्या है, पीएसयू सेक्टर है। ऐसे जितनी भी कंपनीज है, NTPC, GAIL India, Coal India, ये जितनी भी कंपनीज है सारी पीएसयू सेक्टर की हैं, और वो हमारी होती हैं पीएसयू कहते हैं उन्हें, अलग अलग सेक्टर्स की होती हैं, लेकिन होती हुई पीएसयू पीएसयू कंपनीज है। तो आशा करता हूं आप मेरा बात समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं, है ना। तो अब बात करते हैं इस फंड के बारे में। तो देखिए, अगर आप इसमें इन्वेस्ट कर चुके हैं तो करंट एनएवी इसका चल रहा है वो है सैंतीस रुपए छिहत्तर पैसे। इस इंडिपेंडेंट वेबसाइट्स ने इसको रैंकिंग जो दी है वो दी है फोर स्टार। क्रिसिल ने अब इसको रैंकिंग नहीं कही है, ना ही वैल्यू रिसर्च वालों ने इसको रैंकिंग दी है। पिछले तीन साल में इसका जो रिटर्न है वो है भैया बहुत ही दमदार रिटर्न है, चालीस परसेंट पिछले तीन साल में। और जब से लॉन्च हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च हुआ था, दो हज़ार उन्नीस से अब तक इसने बत्तीस पॉइंट चवालीस परसेंट के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। पीएसयू सेक्टर के अंदर इतने रिटर्न मिलना बहुत ही बड़ी बात है। एक्सपेंस रेशियो होने वाला है zero point four nine percent, मात्र रुपए में आधा परसेंट आप मान सकते हैं भाई, आधा परसेंट मान लीजिए सीधा सीधा। और अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम एसआईपी मात्र सौ रुपए से आप शुरू कर सकते हैं और मिनिमम लमसम है भैया पांच सौ रुपए। क्लियर है? और भैया जी नॉन इसमें जो टोटल इन्वेस्टमेंट आई है वो आई है पांच हजार नौ सौ छियालीस करोड़, मतलब मोटा मोटा मान लीजिए छह हजार करोड़ की इस पे इन्वेस्टमेंट आई है आज तक दो हजार उन्नीस से लेकर दो हजार चौबीस तक। और एग्जिट लोड है इसके अंदर एक परसेंट, अगर आप पैसा निकालते हैं एक महीने से पहले निकालेंगे तो एक परसेंट चार्ज लगेगा एग्जिट लोड का, एक्स्ट्रा देना पड़ेगा आपको। और एक महीने के बाद निकालेंगे तो है जीरो परसेंट। तो ये तो हो गया इसका पूरा का पूरा अभी हाल जो कि चल रहा है। अब मैं आपको बताता हूं कि पिछले तीन महीने में इसने कितने रिटर्न दिए हैं, जिससे कि आपको पता चले कि भाई अभी सिस्टम क्या चल रहा है। पिछले तीन मंथ में, थ्री मंथ्स में इसने जो रिटर्न दिया वो दिया zero point nine seven percent, zero point nine seven percent, मतलब माइनस में एक परसेंट मान लीजिए मोटा मोटी मोटा माटी। छह महीने में इसने दिए हैं, सिक्स मंथ में जो रिटर्न दिए हैं वो दिए हैं भैया टोटल सोलह पॉइंट चवालीस परसेंट, सोलह पॉइंट चवालीस परसेंट, ये माइनस में है, ये पॉजिटिव में है। और पिछले एक महीने की बात करूं तो एक महीने में इसने दिए हैं, एक मंथ के जो इसके जो रिटर्न्स है वो है माइनस में three point three three percent, ठीक है ना। तो ये जो है इसके रिटर्न्स है। अब ना सबसे पहले मैं आपको इसके जो सेक्टर, जो इसके ना स्टॉक्स हैं वो बताना चाहता हूं कि इसके अंदर कौन कौन से स्टॉक्स हैं, वो बताना बहुत ही ज्यादा जरूरी है आपके लिए, आपको जिससे कि आपको समझ में आए कि भैया कौन कौन से स्टॉक्स हैं इसके अंदर। जो मेन टॉप टेन स्टॉक्स है मैं आपको वही बताऊंगा। कंप्यूटर स्क्रीन इसलिए लेके आया हूं आपके सामने जिससे कि आप कंफ्यूज ना हो। आपको सिंपल भाषा में समझा रहा हूं जितने भी मेरे भाई हैं, तो इसके स्टॉक्स के बारे में बता रहा हूं मैं आपको जो जो से इसके स्टॉक्स हैं। तो भाई देखिए, मैं इसका जो पोर्टफोलियो है उसकी बात करता हूं। इसका जो पोर्टफोलियो है उसके अंदर पांच परसेंट पैसा तो इन्होंने कैश बचाया हुआ है, बाकी पचानवे परसेंट पैसा पूरा का पूरा इक्विटी के अंदर इन्वेस्टेड है, है ना। और इसके अंदर जो स्टॉक्स होने वाले हैं वो देखिए मेरे भाई, वो है एसबीआई बैंक, एनटीपीसी और आपका ओएनजीसी, साथ में पावर ग्रिड, पावर ग्रिड, और है आपका गेल इंडिया, गेल इंडिया, और है पीएनबी, पीएनबी हाउसिंग करके है, और आपका है कोल इंडिया, और है आपका life insurance LIC, bank of India, भेल मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, और और आपका भेल भी है, और बीएचईएल भी है, और बीईएल भी है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स भी है इसके अंदर, और आपका इंडियन ऑयल भी है, इंडियन ऑयल, और आपका ऑयल इंडिया भी है, और आपका हिंदुस्तान हिंदुस्तान एरो भी है। आप समझ रहे हैं? तो आप एक चीज समझिएगा, इसके अंदर अगर मैं बात करूं तो इकतालीस परसेंट जो पैसा है ना वो लगा हुआ है भैया एनर्जी सेक्टर के अंदर। अब आप एक चीज सोचिए, इसके अंदर जितनी भी कंपनीज हैं, S B I, N T P C, O N G C, power grid, GAIL India, P N B, Coal India, L I C, bank of India, Bharat heavy electronic limited, Indian oil, oil India और एच ए एल मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ये जितनी भी कंपनीज है पूरी की पूरी है भैया किसको, हमारी भारत सरकार की हिस्सेदारी है इसके अंदर। तो हुआ ये है कि जब से ना हमारा बजट आया है, मतलब जुलाई अगस्त अब सितंबर चल रहा है, पिछले तीन से चार महीने से ना लगातार जितने भी हमारी पीएसयू सेक्टर की कंपनीज हैं, चाहे कोई सी भी हो, वो डिफेंस सेक्टर की हो, भले वो हमारा एनर्जी सेक्टर हो, भले हमारा ऑयल सेक्टर हो, भले हमारा कोई मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हो, कोई से भी सेक्टर पकड़ लीजिए, बैंकिंग सेक्टर लीजिए, सब डाउन है। सारे पीएसयू सेक्टर के स्टॉक्स मैक्सिमम ना माइनस में चल रहे हैं पिछले तीन से चार महीने में। तो अगर आप इसमें देखेंगे तो इसके अंदर एनर्जी एनर्जी फंड भी है, इसके अंदर आपका एनर्जी फंड भी है, इसके अंदर डिफेंस सेक्टर के कंपनीज भी है, भेल इंडिया भी है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स भी है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स भी है, डिफेंस सेक्टर भी है। डिफेंस सेक्टर भी इसलिए गिर रहा है कि उसमें पीएसयू सेक्टर है, वो पीएसयू सेक्टर गिर रहा है इसलिए डिफेंस सेक्टर भी गिर रखा है, और डिफेंस सेक्टर वैसे भी डाउन चल रहा है। तो डिफेंस सेक्टर पीछे से डाउन चल रहा है, गवर्नमेंट के कुछ हो क्या रहा है, कुछ ऑर्डर्स नहीं आ रहे, कुछ गवर्नमेंट ना अभी चेंज हुई है, हमारी जो मिली जुली सरकार बनी है उसके अंदर आपको पता ही है, उस वजह से ये काफी फर्क पड़ा है। और भी कई कारण है जिसकी वजह से ना अभी जो पीएसयू सेक्टर की कंपनीज है वो परफॉर्म नहीं कर रही है। तो आपको क्या करना है, अब बात करें भले ही इन्वेस्को इंडिया पीएसयू सेक्टर के फंड फंड की, भले ही sbi psu fund की, भले ही आपका aditya birla sun life psu equity fund, इन तीनों के अंदर ही अगर आपने इन्वेस्टमेंट करी है, आपकी एसआईपी चल रही है, तो आप अपनी एसआईपी जारी रखें। अगर आपको लमसम किया हुआ है तो भाई लमसम चालू रखें, लमसम चालू मतलब उसको रहने दें।
और रही बात नई एसआईपी चालू करें या ना करें, अगर आप नई एसआईपी चालू करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा मौका है। मार्केट रेट गिरे हुए हैं और जो स्टॉक्स थे उसके प्राइस डाउन है, सब कुछ डाउन है। तो उससे होगा क्या, आपको ना जो प्राइस, जो यूनिट्स है उसके प्राइस डाउन मिलेंगे तो आपको ज्यादा यूनिट्स मिल जाएंगे। आपको जो पहले वो बढ़े हुए थे अब वो सस्ते हैं, तो ऑब्वियसली बात है आपको जब वो बढ़ेंगे तो आपको डबल रिटर्न मिलेगा उस कंडीशन में, तो आपको सस्ते मिल जाएंगे। अगर आप एसआईपी चालू करते हैं, थोड़ा मोड़ा लमसम भी करते हैं तो आपको फायदा होगा। अब बात करते हैं वो बढ़ेंगे कब। देखो आने वाले दिवाली के आसपास ना कोशिश है कि दिवाली के बाद ना ये बढ़ने शुरू हो जाएंगे, उम्मीद यही है। नहीं तो नए साल तक तो ये बढ़ेंगे बढ़ेंगे, आने वाले दो तीन साल, दो तीन महीने के अंदर ये बढ़ने शुरू हो जाएंगे बड़े आराम से। अभी हो गया ना दिवाली वगैरह चल रही है, वैसे भी मार्केट थोड़ी सी डाउन चल रही है, हो सकता है दिवाली तक ही बढ़ने स्टार्ट हो जाए। ऐसी खबरें आ रही है कि पीएसयू सेक्टर के स्टॉक्स बढ़ने वाले हैं। अब वो एक महीने में बढ़ेंगे, दो महीने में बढ़ेंगे, उसके बारे में एग्जैक्ट डेट तो देखो कह नहीं सकते क्योंकि मार्केट है, बढ़ने लग जाए तो एकदम से बढ़ने लग जाए, ना बढ़े तो चार महीने ना बढ़े, तीन महीने ना बढ़े। तो आपको इन्वेस्टमेंट जारी रखनी है, निकलना नहीं है, एग्जिट नहीं करना है। अगर लॉस हो रहा है तो होने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपने आप रिकवरी हो जाएगी। प्रॉफिट है तो ये मत सोचिए कि आपको प्रॉफिट हो रहा है मैं सोचो फटाफट प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊं, वो भी सही नहीं है। कुछ नहीं करना है, आपको इन्वेस्टमेंट का मौका मिल रहा है, अगर नई इन्वेस्टमेंट चालू करनी है तो आप कर सकते हैं। खुद सोचिए ना, अब ये जो फंड है हमारा पिछले पांच साल से परफॉर्म कर रहा है, अभी पिछले तीन महीने से परफॉर्म नहीं कर रहा। इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि स्टॉक्स परफॉर्म नहीं कर रहे। तो यार जब स्टॉक्स ही परफॉर्म नहीं कर रहे तो ये भी क्या करेगा, क्लियर है। तो इसलिए जो धैर्य है उसको भैया बनाए रखें और अपने जो इन्वेस्टमेंट है उसको चालू रखें। ठीक है दोस्तों, तो बाकी वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा और साथ में यार एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। और अगर आपको भैया अपना पोर्टफोलियो बनाना है, रिव्यू करवाना है, एक करोड़ या पांच करोड़ का रिव्यू का अपना पोर्टफोलियो बनवाना है, रिव्यू करवाना है, पोर्टफोलियो मुझसे रिव्यू करा सकते हैं। पोर्टफोलियो का रिव्यू कराते रहना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, जिससे कि आपका जो स्कीम्स है पता रहे कि वो नॉन परफॉर्मिंग है या परफॉर्मिंग है। ठीक है, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, सारी चीजें डिटेल करें, चार्जेस क्या है, कैसे Contact करना है, फोन नंबर सब लिखा है, Contact कर सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए जय हिंद।